दोस्तो आज हम आपको एक ऐसा सच बताने जा रहे हैं जिसको देखने के बाद आपके पैरोतले मिट्टी खिसक जाएगी वो क्या है जो बजार से आप चीनी खरीदते हो ये चीनी है इसका बेट दो किलो है इस चीने में ऐसी चीज मिलाई गई है जो आप इसका अंदाज सकते हो इसमें क्या है दिखे हैं एक प्लास्टिक जो की गरम पानी में घुछाते जाते हैं और ठंदे पाने में गूलते नहीं है ने अमारे प्रस्वाइब करके बताते हैं इसमें क्या है तोинки एक है और इतनी छीन डाली. और ज़्यादा नहीं है मुस्विल से ज़्यादा ज़्यादा आपकी 50 ग्राम भी नहीं होगी अब इसमें क्या करते हैं हम इसमें थोड़ा पानी डालते हैं देखिए इसको पानी में गोलते हैं इसमें पानी डाला है मैंने और इसको पानी मैंने चीनी को गोला आपके सामने दिखा रहा हो किस तरह प्लास्टिक के छोटे छोटे कड़ हमारे इस चीनी जे निकल कर भार आते हैं ये प्लास्टिक के कड़ इतने खतरनाक हैं कि आपके सरीर में कैंसर जैसी बीमारियां पैदा कर सकते हैं सभी फ्रेंड्स से रुपकरस्ट है निवेदन है कि इस मैसिज को देखने के बाद अपने सभी गुरुप में इसको आप भेज़ें ताकि लोगों के पास ये मैसिज पहुंच सके इसमें पानी को थोड़ा कम कर रहा हूँ ताकि अच्छी तरह से गुल सके और भी मैं इसको तुदे घोल रहा हूँ जैसा कि आप इसमें देख रहे हैं मैं इसको घोल रहा हूँ और ये प्लास्टिक के कड़ है ये थंडे पानी में गुलते नहीं है जबकि चीनीर को देख कड़ हैं या नहीं भी है इसको मैं छान रहा हूं चलनी से सारा मैंने इसमें उड़ेल दिया अब देखिए अब आपकों प्लास्टिक के कड़ दिखाते हैं कितने हैं इसमें खुड़ा पानी भी और इसमें साफ करते हैं डाल के कर देखिए तर आपके सामने देखिए यह कड देखर हैं किस तरह चीनी घृजय का बजन बढ़ जाए और देखिए इस सारे प्लास्टिक के कड़ हैं ये मैंने थोड़ी चीनी ली थी उसमें इतने निकले हुए हैं और जब मैं पूरी दो कलो चीनी को घोलूँगा तो इसमें कितने निकलेंगे आप इसका अंदाद नहीं लगा सकते हैं जैसे कि मैंने एक गलास पा सभी की एक पास पहुंचाएं और ताकि लोग जाक्रत हो जाएं देखिए सर फिर आपको दिखाते हैं एक बार कि लिए इस सब प्लास्टिक के कड़ां से अदिक इदधाएंगो कैसे दबायां इये फूटने वाली नहीं नहीं है देखिए है टीनी में कितनी मुलावट हो रही है इस मैंस इसको सर अधिस से अधिक के पास भेजैंग बताएं चीनी ख़रिकती समय उससे प्रक्टिकल करके देखें मategलावट तो इस पानी को बेर्थ ना जाने दें इस पानी को बचा लें ताकि आपके किसी काम में आ जाए मैं तो यहां पर बेर्थ मैंने बहार दिया आए ओके सर्थ इतना ही बताना चाहूंगा धन्यवाद